subscribe to my youtube channel and press bell icon to get latest update how to calculate area of irregular field or land आज हम देखेंगे कि कोई भी field अगर होगा या कोई भी land होगा हमारा तो हम उसका area कैसे calculate करेंगे normally जो हमारे geometrical figures है जैसे हमारा square है rectangle है, triangle है, parallelogram है, trapezium है उनके लिए हमारे पास basic formulas है जिससे हम area calculate कर सकते हैं लेकिन practically जब हम देखते हैं तो हमारा जो land होता है वो उन shapes में नहीं होता है उसकी shape irregular होती है तो वो जो irregular land है तो अब हम देखेंगे उसका area हम कैसे calculate करेंगे तो हमने यहाँ पर land measurements ली हुई है जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर तो इसमें क्या है कि जैसे हमने boundary के measurements पहले ले रखे हैं 30.35 meter 28.75 meter 18.56 meter 23.65 meter और 25.37 meter जैसे हमारा square हुआ rectangle हुआ जैसे rectangle का area हमारा है length into breadth तो हमें खाली length चाहिए और breadth चाहिए या वैसे parallelogram का base into height वैसे हम calculate कर सकते हैं लेकिन जो हमारे irregular shapes जो बनती है उनका procedure है कि एक तो हमको outer dimension सारे लेने है और inner जो diagonals है वो लेने है यानि कि simple procedure यह है कि जो भी आपका irregular field होगा उसकी boundary की measurements लेंगे तो फिर जो वहाँ पे shape बनेंगी उसको हम triangles में divide करेंगे तो फिर वो triangles के अंदर वाले sides होंगे उनकी भी measurement लेंगे जैसे हमारे यहां पे जो यह field था यह pentagon की shape में पांच sides है इसके एक दो तीन चार पांच तो उसके बाद हमने यह diagonal एक और दो diagonal की measurement और ली तो हमने क्या किया कि इस field को या इस land को हमने तीन triangles में divide किया तो हम क्या करेंगे एक triangle का area calculate करेंगे फिर दूसरे का और फिर तीसरे का तो तीनो triangles का area हम calculate कर सकते हैं लेकिन जो formula इसमें use होगी normally जैसे हम area of triangle calculate करते हैं हम use करते हैं 1 by 2 base into height लेकिन इसके लिए हमें जो formula use करने क्योंकि इसमें हमें तीनो sides पाता है तो हम उसके basis पर calculate कर सकते हैं उसके लिए जो formula use होती है उसको हम बोलते हैं heron's formula heron's formula जो है अगर यह कोई triangle है जिसके तीन sides है a, b और c तो उसका area जो होता है वो equal होता है under root of s, s minus a, s minus b, s minus c a, b, c जो है वो इस sides के triangles है और जो s है sum of sides divided by 2 हम क्या सकते हैं कि जो s है वो semi perimeter है तो इस formula के basis पे हम जो है area को calculate करेंगे एक तीनो triangles का अलग-अलग और फिर उन triangles का sum जब लेंगे तो वो हमारा जो है total area आ जाएगा तो हमने यहाँ पे तीनो triangles को अलग-अलग ले रखा है यह इसका हम नाम रखेंगे तो वैसे हमारे यहां के जो triangles है यह one लिखेंगे इसको तो इसका हम area calculate करेंगे और similarly फिर और दो ट्रैंगल का भी करेंगे इसमें अगर हम देखेंगे जो हमारा A जो हम लेंगे 30.35 B 35.58 और जो C हमारा है 25.37 मीटर तो सबसे प्रोसीजर पहला है S equal to A plus B plus C 30 by 2 30.35 plus 35.58 plus 25.37 होल डिवाइड बाइड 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 तो जो भी calculate करते हैं तो यह हमारा आता है 45.65 तो एरिया आएगा हमारा अंडर रूट आफ S S माइनस A S माइनस B S माइनस C तो अब मैं इसमें लूट सबस्टूट करूंगे डिरेक्ली ROOT OF S 45.65 MULTIPLYED BY 45.65 MINUS 30.35 45.65 MINUS 35.58 MULTIPLYED BY 45.65 माइनस 25.37 जब मिसमें वैल्यू सबस्चूट करते हैं तो यह इसकी कैलकुलेशन जो आती है 377.672 स्कैर मीटर तो जो हमारा पहला जो यह पार्ट है वन जिसका नाम हमने रखा तो इसका एरिया हमारा आ गया 377.672 स्कैर मीटर इसी तरीके से हम जो हमारा सेकेंड है इसका भी कैलकुलेट करेंगे इसी फॉर्मूला से तो अब इसमें कोई भी तीन साइट होते है यानि कि ए कोई पर्टिकुलर साइड लेना है ए बी सी तो इसका भी एरिया अगर हम देंगे मैं एसस में डिरेक्ली कैलकुलेट करूंगा एस इकोल टो 35.58 प्लस 35.58 प्लस 23.65 बाइट तो हमरा आएगा 35.58 प्लस 35.58 प्लस 23.65 बाइट पाइट तो हमरा आता है 4747.405 इसमें फिर से एरिया इकोल टो अंडर रूट आफ सेम फॉर्मुला तो ऐसा हमारा है 47.405 47.405 माइनस 35.58 तो अग्ला साइड भी हमारा 35.5 तो दो बार है तो मैं स्केर लिफ हूँगा और 47.405 माइनस 23.65 जब इसको कैल्कुलेट करेंगे 47.405 माल्टिप्लार भी 47.405 माइनस 35.58 और 47.405 माइनस 23.65 तो हमारा आता है 396 396.817 स्केर नीटर तो हमारे ये दो एरियास कैल्कुलेट होके अब इसी तरीके से जो हमारा है तीसरा एरिया भी कैल्कुलेट करेंगे तो उसके लिए हम एस कैल्कुलेट करेंगे एस जो हमारा है 35.58 28.75 18.56 दिवाइड़ वाइड़ तो हमारा आएगा 35.58 प्लस 28.75 प्लस 18.56 दिवाइड बाइड़ वाइड़ तो तो 4141.445 तो इसका एरिया भी जब क्याल्कुलेट करेंगे तो यह हमारा आएगा 41.445, 41.445-35.445-28.75 or 41.445-18. 15.56 तो जब इसको क्याल्कुलेट करेंगे यह हमारा आएगा under root of 41.445, 41.445-35.58, 41.445, 41.445-35.58, 41.445, 41.445, 5-28.75 41445 minus 18.56 तो आजाएगा हमारा 265 265.743 स्केर मीटर तो यह हमारे आगे तीन एरिया जो हमने फील्ड को तीन ट्राइंगल में डिवाइड किया था तो उन तीन ट्राइंगल के एरिया हमारे आगे हैं तोड़ा एक हमारा यह है दूसरा यह है तीसरा यह है तो हम दिखेंगे अब इसमें टोटल टोटल एरिया और फील्ड जो हमारा आ गया 377.672 प्लस 396.817 प्लस 265.743 इनको हम एड्ड जब करेंगे तो हमारा आ जाएगा 1040.232 स्केर मेटर तो यह हमारे इस लैंड का एरिया हो गया तो यह प्रोसेजर जो है हम किसी भी लैंड का एरिया क्याकुलेट कर सकते हैं प्रोसेजर सेम रहेगा कि हमें क्या करना है हमको करना है कि जो पूरा हमारा लैंड है पहले उसकी बॉंडर की मेजरमेट लेंगे हम और बॉंडर की मेजरमेट जब हम लेंगे उसके बाद हम उसको ट्रैंगल में डिवाइड करेंगे जो ट्रैंगल में डिवाइड करेंगे और फिर जो triangles के sides है, जिनकी measurement हमारे पास missing है, फिर उनकी measurement लेंगे, उसके बाद उन triangles का area जो हम here on formula से calculate कर सकते हैं, आगले वीडियो में मैं दिखाऊंगा कि जो यह हमारी land measurements है, इन measurements को हम autocad में कैसे plot कर सकते हैं, और फिर उस autocad से हम area calculate करना सिखाएंगे, hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, इसको like कीजिएगा, share कीजिएगा, thank you.